नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो पे। दोस्तों आज मैं आपको लेकर आया हूँ इलेक्ट्रॉनिक Okinawa शॉप पर। दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेंगी Okinawa के इलेक्ट्रिक स्कूटर जो कि काफ़ी कम प्राइस में मिलने वाले हैं और आज मैं आपको पूरी डिटेल देने वाला हूँ इन स्कूटर के बारे में। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं सीधे शॉप के अंदर और आपको दिखाते हैं यहाँ पर कौन कौन से मॉडल अवेलेबल है। ये आपका लोकेशन बताइए पहले किधर पड़ता है।
सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम है सचिन, मैं Harimum Motors से Okinawa का डीलर हूं और मेरा ये जो लोकेशन है वो है Sewla Jaat Gwalior road Agra. Showroom का नाम है Harimum Motors Okinawa. ये हमारे सामने जो मॉडल है ये है प्रेस प्रो। इसकी जो स्पीड है वो है साठ kilometre per hour, sixty kilometre per hour और इसकी जो माइलेज है एक चार्ज में वो जाती है अस्सी किलोमीटर से नब्बे किलोमीटर तक। इसकी पुलिंग पावर जो वेट कैपेसिटी है, जैसे कितना वजन लेके जा सकती है, वो है ये इसकी एक सौ साठ के जी, एक सौ साठ किलो वजन लेके आराम से कंफर्टेबली ये गाड़ी जा सकती है। बी एल डी सी motor है इसमें, बारह इंची का टायर है, मोटर टायर में ही सेट है जिसको बी एल डी सी बोलते हैं। बारह इंची का टायर है, ट्यूबलेस टायर है दोनों। तीसरा इसमें सेंटर लॉकिंग सिस्टम है, आप चाबी से भी गाड़ी को स्टार्ट कर सकते हैं, जैसे गाड़ी स्टार्ट हो गई है। अभी इसमें ये नया फैसिलिटी आया कि आप इसको पार्किंग मोड इसका प्रेस करके फिर आप इसको चालू चालू कर सकते हैं गाड़ी को। हाँ, विदाउट पार्किंग मोड ये गाड़ी गाड़ी चालू चालू नहीं होगी। जैसे आपने रिमोट से स्टार्ट की तो रिमोट से ही बंद होगी, तो ये अनलॉक वाला बटन हम दबाएंगे तो ये बंद हो जाएगी। ये सेंटर लॉक है, आपने सेंटर लॉक बटन दबा दिया है और कोई इस गाड़ी के साथ छेड़छाड़ कर सकता है तो ये गाड़ी इस तरीके से आवाज़ करेगी। तो ये इसमें ये थेफ्ट अलार्म है इसमें। दूसरा, फाइबर के मामले में गाड़ी मजबूत है, अच्छी पर्पस में यूज हो रही है गाड़ी, मोस्ट सेलिंग व्हीकल है Okinawa का।
और भैया स्पेस कितना है इसके डिक्की का?
निन्यानवे इसमें सर एक फैसिलिटी है, इसमें डिग्गी स्पेस इतना है। इसमें आपकी जो सबसे अच्छी फैसिलिटी है वो जो कि बाकी ब्रांड्स में नहीं मिलता है वो ये है कि इसकी बैटरी आप पुल आउट करके भी बाहर चार्ज कर सकते हैं किसी भी जगह पे, किसी भी रूम में, सेफ सिक्योर जगह पे। जैसे आप अगर स्टोर में चार्ज करते हैं जैसे, तो आप इसका प्लग निकालिए यहाँ से,
ये अच्छा है,
इसको ऊपर खींच के ये प्लग निकल जाएगा। ये बैटरी आप कहीं पे भी ले जाइए और चार्जर लगाइए, चार्ज कर सकते हैं और आप इसमें दोबारा चालू कर सकते हैं। मान लीजिए जैसे आपकी कोई शॉप है या दुकान है, आपको अब दुकान में आप गाड़ी को तो पूरी को डालेंगे नहीं अंदर, ठीक है ना, आप बैटरी बैटरी निकालेंगे, आप चार्ज करेंगे और गाड़ी चार्ज हो जाएगी और आराम से इजीली आप इसको डाल सकते हैं और आराम से ये डिग्गी बंद हो जाएगा।
नहीं सही है, उसको बैटरी निकाल के घर पे ले जाके या फिर दुकान पे ले जाके आसानी से निकाल सकते हैं और डाल।
ये
तो ये बैटरी कौन सी है इसके अंदर, कौन सी कंपनी की
बैटरी Okinawa की है, बहत्तर वोल्ट तीस एच की बैटरी है, लिथियम आयन बैटरी है। इसमें लिथियम आयन की जो लाइफ होती है वो पाँच से छः साल की होती है। बाकी वारंटी जो कंपनी दे रही है वो तीन साल की दे रही है और वारंटी वाला वारंटी एक्सटेंड का भी इसमें फैसिलिटी अवेलेबल है यहाँ पे। ये है।
वही बैटरी?
वैसे बैटरी की जो लाइफ कहते हैं, लिथियम आयन बैटरी की जो लाइफ है वो पाँच से छः साल है। पाँच से छः साल तक बैटरी आराम से काम करेगी आपकी।
ठीक है भैया, इसके अलावा आपके पास कौन सी मॉडल है वो दिखाइए।
ये सेगमेंट है सर एक जो सबसे ज़्यादा सेल होता है। इसकी कॉस्ट है निन्यानवे हज़ार छः सौ पैंतालीस एक्स शोरूम, बाकी आर टी ओ प्लस charges तो वो होती हैं। इसके ऊपर आता है सर ये आई प्रेस प्लस, इसमें एक कलर अवेलेबल और है, ये मोका ब्राउन है, वो एक ब्लैक कलर भी है उधर, आप उसको दिखा सकते।
और अभी फिलहाल तीन कलर अवेलेबल है और मॉडल जो कलर चॉइस चाहिए आपको मिल जाएगी।
तीन कलर अभी फिलहाल अवेलेबल है जी। एक इसमें आता है सर ये आई प्रेस प्लस, सेम फीचर्स हैं गाड़ी में, बस इसका माइलेज एक सौ सत्तर किलोमीटर का है लगभग, एक सौ पचास प्लस आप लेके चल सकते हैं आराम से।
मिनिमम एक सौ साठ मान के चलो इसका।
हाँ, मिनिमम एक सौ साठ आराम से दे देगी आपको गाड़ी। इसमें बहत्तर वोल्ट पचास एच की बैटरी है, सेम स्पीड है sixty kilometre per hour, battery seventy to fifty A H की बैटरी है। वेट कैपेसिटी वही एक सौ साठ टू एक सौ अस्सी के जी के लगभग है।
भैया आर टी ओ की ज़रूरत है इसमें फिर बिना आर टी ओ?
हाँ, ये गाड़ियों में आर टी ओ इंश्योरेंस compulsory है। हाँ, ये गाड़ी है टॉप मॉडल है Okinawa, ओकी नाइन्टी नाम है इसका।
ओके ना,
इसमें आपका जो बूट स्पेस आप पूछ रहे थे, इसमें बूट स्पेस मिल जाएगा आपको, ये इसका बूट स्पेस।
तो इसमें तो काफ़ी ज़्यादा स्पेस दिया हुआ है।
हाँ जी हाँ जी सर। इसकी स्पीड है सर अस्सी किलोमीटर पर आवर, इसकी स्पीड है अस्सी किलोमीटर पर आवर। इसका माइलेज एक सौ पचास के किलोमीटर का है, एक चार्ज में एक सौ पचास किलोमीटर चल सकती है। और इसकी वेट कैपेसिटी आराम से एक सौ अस्सी के जी की है
और भैया कितना घंटा लगते हैं चार्ज होने में इसको?
सर। अगर जैसे बैटरी पूरी डिस्चार्ज हो गई है तो लगभग चार घंटे, नहीं तो तीन से चार घंटे में सारी सारी गाड़ियों की बैटरी चार्ज हो जाती है लगभग आराम से, ऐसा है।
मिनिमम चार घंटे पूरा
हाँ, और इस ये डिफर ये थोड़ी डिफर है बाकी मॉडल से, वो इसलिए है इसमें सेंटर मोटर है जी, जो बेल्ट वाली मोटर होती है ना, उस सेंटर मोटर है।
सेंटर मोटर। हम्म
सिक्स सोलह इंची का टायर है जो कि हर रास्ते को किसी भी जगह जाने के लिए कंफर्टेबल है।
ये उनसे बड़े हैं टायर इनके मुकाबले, और गाड़ी भी थोड़ी लंबी है।
हाँ जी, बड़े हैं जी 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 जी। बाकी सेंटर लॉकिंग सिस्टम है इसमें, एंटी थेफ्ट अलार्म है इसमें, तो वो आपको मिल ही जाएगा फैसिलिटी।
और भाई भी जैसे कलर चॉइस तो कोई भी ले ले सकता है,
गाड़ी की लेंथ कंफर्टेबल है क्योंकि आप जैसे कोई वेट के लिए या कैसे यूज़ करना चाहते हैं तो लेंथ अच्छी दी है गाड़ी की। जी
और स्पेस भी आगे से अच्छा दिया हुआ, आगे से सामान भी वगैरह रख सकते हैं।
जी जी जी।
कोई फाइनेंस सुविधा अवेलेबल है यहाँ पर?
फाइनेंस सुविधा अवेलेबल है सर।
अच्छा, उसके बारे में बताइए थोड़ा, डाउन पेमेंट कौन कौन से बैंक से कनेक्ट है
I C I C L N T जो मार्केट में बैंक कर रही है, सारी बैंक से हमारा सुविधा है। और आपका डाउन पेमेंट लगभग वही है आपका, एक तो सिविल स्कोर पर डिपेंड करता है पहला, पर जो मिनिमम है वो लगभग पंद्रह हज़ार से लेके तीस हज़ार तक आप अपनी गाड़ी उठा सकते हैं यहाँ से, कोई दिक्कत नहीं।
और ये शॉप का टाइमिंग क्या है खुलने का, बंद होने का,
सर शोरूम दस बजे से लेके साढ़े सात बजे तक खुलता है, सर्विस सेंटर दस बजे से लेके छः बजे तक खुलता है।
और भाई सर्विस के लिए या फिर यहीं पे आना पड़ेगा या फिर?
सर्विस सेंटर नीचे ही है, आप यहीं सर्विस पे आ सकते हैं, शोरूम भी यहीं पे है, पार्ट्स भी यहीं अवेलेबल है, तो सारी चीज़ एक ही जगह अवेलेबल है सर। ऐसा है।
Thank you भैया।
Welcome.
दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको दिखाए Okinawa इलेक्ट्रिक स्कूटर के दो मॉडल, एक था Okinawa price pro और दूसरा था Okinawa नाइनटीन। इनमें से कोई सा भी स्कूटर अगर आप लेना चाहते हो तो आप शॉप पे विजिट कर सकते हो। शॉप का एड्रेस और मोबाइल नंबर सारी जानकारी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप चेकआउट कर लेना। और दोस्तों अगर आपका बजट कम है तो उसके लिए आप कम बजट में स्कूटर लेना चाहते हो इलेक्ट्रिक, तो आप जा सकते हो Okinawa lite की तरफ, क्योंकि उसका बजट भी कम है और उसकी अच्छी क्वालिटी है। तो अगर आप उसके बारे में जानना चाहते हो तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता देना, उसके लिए उसके लिए मैं आपके अलग से वीडियो ले आऊँगा आपके लिए, उसमें पूरी डिटेल दी जाएगी। और इनमें से किसी स्कूटर को आप पूरी जानकारी के साथ देखना चाहते हो तो उसके लिए मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं एक और वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगा। और अगर आपके मन में प्लान है ये स्कूटर खरीदने के लिए तो आप शॉप पर विजिट कर सकते हो, और अधिक जानकारी के लिए आप चाहो तो मोबाइल नंबर पे कॉल करके भैया से बात भी कर सकते हो। और दोस्तों ये जो दुकान है वो आगरा शहर में ही मौजूद है, आप जाइए, आपका आपको स्कूटर लेना है इलेक्ट्रिक तो आप जा सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आपकी कोई भी क्वेरी है इस वीडियो के माध्यम में या फिर स्कूटर के बारे में और भी कोई जानकारी है तो उसके बारे में मुझे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मैं आपसे दोस्तों जल्दी मिलूंगा ऐसी किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।